Hello everyone, welcome in our YouTube channel Exam Shadow. रोज़ की तरह आज फिर मैं आपके लिए The Hindu का एनालिसिस लेकर आया हूँ and I will try it कि आज और अच्छा बनाऊँ और अच्छा चीज़ें आपको डिस्कस करके बताऊँ। जैसा मैंने कल भी कहा था कि Newspaper पढ़ना मत छोड़िए, पढ़ना ज़रूरी है, उसको कंटिन्यू कीजिए। डिस्कशन में मैं आपके लिए चीज़ें आसान कर दूंगा, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का 15 मार्च है, उसका डिस्कशन। आ, इसमें सबसे पहले ये देखिए कि ये इधर है कुमार एंड संधू जो new ECs election commissioner appoint हुए हैं, इसको हम आगे देखते हैं, ठीक। फिर एक न्यूज़ आपको पता होगा कि पूरा एपिसोड चल रहा था, सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड को इनवैलिड करार कर दिया था। उसके बाद एसबीआई को बोला था कि सारा डेटा पब्लिश करे। एसबीआई ने थोड़ा टाइम मांगा, सुप्रीम कोर्ट ने टाइम नहीं दिया और फाइनली 15 मार्च डेडलाइन थी जिसमें एसबीआई ने डेटा पब्लिश कर दिया है। उसके बाद पब्लिश करने के बाद कुछ एनालिसिस आया है, आप लोगों को बस एनालिसिस समझ लेना है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, ठीक। इस चार्ट से समझिए कि कैसे भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज़्यादा डोनेशन मिला है, उसके बाद बाकी पार्टीज़ को मिला है। सेकेंड नंबर पे AITC, All India Trinamool Congress, ठीक। उसके बाद आ, ये panel recommendation on simultaneous poll, तो वन नेशन वन इलेक्शन का जो चल रहा था एक कैंपेन तरीके से, उसमें एक पैनल बनाया गया था जिसके लीडर थे हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी। उन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी है और इस रिपोर्ट ने ये बोला है कि one nation one election possible है 2029 जनरल जनरल इलेक्शन में, इसके बाद जो इलेक्शन होने वाला है, राइट, 23 के बाद, 24 के बाद, तो उसमें पॉसिबल है। और इन्होंने जनरल इलेक्शन में लोकसभा, उसके बाद फिर राज्यसभा, राज्यसभा सॉरी बोल रहा हूँ, स्टेट्स, और साथ ही साथ जो जो एक थर्ड टियर है हमारा पंचायत, उसके इलेक्शन की भी बात की है कि म्यूनसिपल और पंचायत का भी साथ में होना चाहिए, लेकिन जनरल इलेक्शन के हंड्रेड डेज़ के बाद होना चाहिए, ठीक है। तो ये एक तरीके से एक रिकमेंडेशन है। फिर उसके बाद सी ए के बारे में है, तो ball by ball commentary daily जो आती है वो उसमें आपको पढ़ना नहीं है। सी ए क्या है पूरा समझ लीजिए, और जो मंथली कंपाइलेशन नोट्स किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का आता है उससे पूरा आप कवर कर लीजिएगा, ठीक। तो ये था फर्स्ट पेज। अब आगे देखते हैं, इसमें कुछ नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है। ये यहाँ देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, India in one thirty fourth position in global human development index, ठीक। तो ये इंडेक्स कौन जारी करता है? First you need to understand that UNDP, UNDP human development index जारी करता है, एसडीआई, ठीक है, यूएनडीपी। और उसमें कौन से रिपोर्ट से किया है? Breaking the gridlock, reimagining cooperation in polarised world, ये रिलीज हुई है वेडनेसडे को। इसमें इंडिया की पोजीशन जो है वो one thirty four, one thirty four हो गई है 2022 में, 135 किस कब थी? 2021 में। टोटल 193 कंट्रीज़ हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, उसमें इंडिया की पोजीशन है वन थर्टी फाइव। उसके बाद नेबर से कंपेयर किया है कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में श्रीलंका हमसे मच अहेड है सेवेंटी एट, चाइना सेवेंटी फाइव, ठीक। और साथ ही साथ भूटान देखोगे आप तो इंडिया भूटान से भी पीछे है, भूटान वन ट्वेंटी फाइव रैंकिंग है, बांग्लादेश की रैंकिंग है वन ट्वेंटी नाइन और स्विट्ज़रलैंड इसमें सबसे नंबर वन पर आया है। अब इसमें आपको एक ये देखना है कि एच डी आई होता क्या है, ठीक है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स U N D P तो रिलीज़ करता है, लेकिन इसके पैरामीटर्स क्या है वो आप अपने बेसिक बुक से देख लीजिएगा, ठीक, इंपॉर्टेंट था वो। उसके बाद हम Editorial में आ जाते हैं। ये फीचर्स, स्पॉटलाइट फीचर्स, इसको आप राइट अवे छोड़ सकते हो, इसको भी आप मेट्रो प्लस को छोड़ सकते हो, फ्राइडे के एडिशन में आता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब Editorial, Editorial में भी हमको देखना होता है कि कौन सा आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, कौन सा पढ़ना, कौन सा नहीं। तो ये वाला जो article in issuing A I advisory MeitY becomes D T, तो इसमें जो अपर अपार गुप्ता जी हैं, advocate based in New Delhi, ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लगता। इन्होंने बोला है कि जो एआई रिलेटेड वेबसाइट या जो भी काम हो रहा है सोशल मीडिया में, उसको मीटी एडवाइजरी देती है। उस एडवाइजरी को उन्होंने बोला है कि इनका जुरिस्डिक्शन नहीं है और आईटी एक्ट में वो पावर नहीं है, लेकिन फिर भी सोशल मीडिया के बेस रिपोर्ट के बेसिस में एडवाइजरी दे देते हैं। And they are acting like D T. D T कौन था पहले, जब ये बता रहे हैं इंट्रोडक्शन में ही कि department of electronics and IT, इसको शॉर्ट फॉर्म डीटी कहते थे, है ना। आ, इस, लेकिन अब ये मीटी हो गया, ministry of electronics and information technology, MeitY. तो ये एक डीटी जैसा, मतलब भगवान के जैसा एक्ट करता है, जिसको मन करे उसको एडवाइजरी जारी कर देता है, एडवाइजरी वेग होती है, तो इसलिए ज़्यादा ये काम का आर्टिकल नहीं है, इसमें कोई जैसे फैक्ट्स वगैरह भी नहीं है जिसको हम यूज़ कर सकें, तो इसको हम छोड़ सकते हैं। अब आता है ये Bhutan's opening move in Gelephu gambit, this is very important article, बहुत अच्छा आर्टिकल है, इसको हम अभी कवर करेंगे। इसमें ये सुहासिनी हैदर जी हैं, इन्होंने पूरा भूटान के साथ जो गेलेफू एक जगह है उसमें आ, क्या होने वाला है वो बताया है, और साथ ही साथ क्या चैलेंजेस आएंगे इंडिया के लिए, क्या चैलेंजेस होंगे भूटान के लिए, क्या चैलेंजेस होंगे और कैसे हम इसको यूज़ कर सकते हैं, वो पूरा बताया। तो ये इंटरनेशनल रिलेशन पार्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, इंडिया एंड नेबरहुड रिलेशन में इंडिया और भूटान का रिलेशन, और साथ ही साथ कुछ इसमें इंपॉर्टेंट कुछ दिए हुए हैं लाइन जो मैं अभी आपको बताऊंगा, वो भी हम कहीं ना कहीं यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो ये है वो वाला आर्टिकल, इसको समझते हैं। तो देखिए क्या है, समझिए। पहली बात तो अभी भूटान के जो हेड हैं वो इंडिया आए हुए हैं फाइव डे की विज़िट पे, और उन्होंने अभी ये अनाउंस किया है कि नेक्स्ट वीक जो हमारे पीएम मोदी भी भूटान जाएंगे। तो भूटान और इंडिया के रिलेशनशिप में एक ये अच्छी बात है, राइट। अब इसमें समझिए कि जो भूट, एक भूटान का सिटी है गेलेफू, उसको एक टाउन है जो असम में बॉर्डर, असम के बॉर्डर में टाउन है, उसको जो भूटान के प्राइम मिनिस्टर है शेरिंग टोबगे, उनका एजेंडा ये है कि उसको बहुत अच्छा डेवलप करे, ठीक, जिसमें एक हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है और उसको स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव जोन बनाए बहुत अच्छे इन्वेस्टर फ्रेंडली लॉज के साथ, और उसमें वो इंडिया का सपोर्ट चाहते हैं। तो गेलेफू पहले मैं आपको दिखा देता हूँ ये है कहाँ पे। तो ये है गेलेफू, देखिए ये आपको दिख रहा होगा, ठीक, ये गेलेफू है, इस इधर से समझिए, ये असम इंडिया है ना, ये पूरा इंडिया, इधर इधर पे ये भूटान बॉर्डर, बॉर्डरिंग स्टेट है हमारा, नेबरिंग कंट्री, और ये असम, असम से ही कोकराझार और ये कनेक्टिविटी गेलेफू, तो एकदम बॉर्डरिंग बॉर्डर पे है समझ लीजिए, ठीक है, गेलेफू। तो इसको डेवलप करने की बात चल रही है। तो अब ये प्लान उनका पूरा है। साथ ही साथ वो क्या चाहते हैं कि ये कार्बन न्यूट्रल सिटी रहे गेलेफू, कोई कार्बन एमिशन ना हो, इसलिए यहाँ पे mainly IT industry, education, hotel and hospital sector, मतलब कोई मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री नहीं एस्टेब्लिश करना है इसमें से कि कोई कारखाना से धुआं निकल रहा हो, ऐसा नहीं चाहते, ठीक। तो ये उनका प्लान है, ठीक। साथ ही साथ आ, इसमें ये बोल रही हैं, ये बता रही हैं कि ये सिटी है जो आजकल ग्लोबल पीयर्स, दूसरे जो सिटीज़ सऊदी अरेबिया, इंडोनेशिया की सिटीज़ डेवलप हो रही हैं, फाइनेंशियल हब, वैसा चाह रहे हैं। कौन कौन सी सिटी? सऊदी अरेबिया का नियोम एंड इंडोनेशिया का नुसांतारा, ठीक है, ये दोनों जो है वो भी इसी मॉडल में डेवलप हो रहे हैं कार्बन न्यूट्रल तरीके से। अब यहाँ पे आपको ये चीज़ ज़रूरी है समझना कि आ, इस टाइप का मैच द फॉलोइंग आ सकता है कि कौन सी सिटी कहाँ की कंट्री से बिलोंग करती है, ठीक है। तो ये आप समझिए, गेलेफू तो मैंने बता दिया भूटान, ये सऊदी अरेबिया के नियोम एंड इंडोनेशिया का नुसांतारा, ठीक है। तो ये दोनों आपको याद रखना ज़रूरी है। फिर आगे बता रहे हैं कि अगर ये डेवलप हो जाता है तो हमारे लिए हमारा जो एक्ट ईस्ट प्लान है ना, लुक ईस्ट के बाद एक्ट ईस्ट में हो गया था, उससे भी हमको म्यांमार से कनेक्टिविटी और साथ ही साथ एशियन नेशन से कनेक्टिविटी, इंडो पैसिफिक रीजन से कनेक्टिविटी, इंडिया जापान से कनेक्टिविटी और नॉर्थ ईस्टर्न बांग्लादेश और बे ऑफ बंगाल से कनेक्टिविटी, इसमें फ़ायदा होगा। गेलेफू से अगर ये हम जुड़ जाते हैं यहाँ से तो कनेक्टिविटी में फ़ायदा होगा। कैसे, है ना, एक यहाँ से मतलब ये देखिए, अगर आप देखेंगे तो ये पूरा हम यहाँ से म्यांमार जा सकते हैं, बांग्लादेश, ये बांग्लादेश वाला एरिया है, यहाँ बांग्लादेश जा सकते हैं, है ना, ये होगा। फिर जापान के साथ कनेक्टिविटी बढ़ेगी। तो इस तरीके से हमारे लिए ही फ़ायदा है ये गेलेफू आइलैंड वाला।
ठीक, ये बात होती है। उसके बाद अब आगे वो बोलती हैं कि ठीक है, ये सब तो हम समझ लिया, लेकिन हमारे कुछ चैलेंजेस भी हैं। चैलेंजेस क्या है गेलेफू के साथ? चैलेंजेस क्या है? सबसे पहले जियोग्राफी ऑफ गेलेफू। गेलेफू एक ऐसी जगह पे आ, स्टे, मतलब स्टेशन है, वो उसकी जियोग्राफी ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत ज़्यादा रेनफॉल होती है मानसून में, और रेनफॉल रेनफॉल होने के कारण फ्लड जैसा एरिया हो जाता है पूरा, बहुत बाढ़ आ जाती है। ठीक, पहला तो वो। अब अब जैसे इस सिटी में बाढ़ आ जाएगी, मानसून में बहुत रेन होगा, तो ऑब्वियसली है कि फ्रेंडली, इन्वेस्टर फ्रेंडली नहीं होगा, है ना। दूसरा, forest and wild life population जो है वहाँ पे आसपास, तो गेलेफू एलिफेंट कॉरिडोर के पास ही पड़ता है, मतलब एलिफेंट्स का आना जाना वहाँ ही गेलेफू से होता है, तो वो भी एक प्रॉब्लम है। दूसरा, हमारे असम में और नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में और म्यांमार में इंसर्जेंसीज होती रहती है, है ना। मतलब जो मिलिटेंट्स हैं, जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, वो कुछ ना कुछ यहाँ पे डिसरप्शन करते रहते हैं, तो वो भी एक अच्छी बात नहीं है। और मिलिट्री ऑपरेशन जैसे कि ऑपरेशन ऑल क्लियर भूटान ने किया था, आ, तो ये बताता है कि किस तरीके से ये एरिया डिस्टर्ब्ड है, है ना। 2003 में किया था, तो एरिया अभी भी डिस्टर्ब है। और फिर एक नेक्स्ट चैलेंज है कि गेलेफू एक लैंडलॉक है जो कि दूसरी कंट्रीज़ पे डिपेंडेंट है, मतलब इंडिया पे डिपेंडेंट है ट्रांसपोर्ट और ट्रेड के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन रीजन के लिए, और दूसरी जैसे चाइना पे डिपेंडेंट हो गया, तो मतलब आप इंडिपेंडेंटली उसको डेवलप नहीं कर सकते, है ना। साथ ही साथ अभी आप और बता रही हैं कि इकोनॉमिक चैलेंज भी, इकोनॉमिक चैलेंज क्या है कि देखिए गेलेफू को डेवलप करने के लिए आपको पैसे चाहिए होंगे, ठीक है, दूसरी कंट्रीज़ आपको हेल्प तो कर देगी, लेकिन जो एक भूटान है, भूटान की जो मेन इकोनॉमी जो पैसे आते हैं वो एक तो यहाँ के हाइड्रो पावर से, वो जो बिजली वगैरह बेच के, और दूसरा टूरिज़्म से। लेकिन टूरिज़्म में भी जापान जो है वो एकदम से आ, बहुत सारे लोगों को अलाउ कर नहीं करता, हाई वैल्यू लो वॉल्यूम, मतलब अच्छे लोगों को और कम मात्रा में वो सस्टेनेबल सस्टेनेबल टूरिज़्म को बढ़ावा देता है, जिससे कि आ, कम पैसे आ पाते हैं, है ना। तो ये बोल रही है कि आपको उस पर डेवलप काम करना पड़ेगा भूटान को, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लार्जर एयरपोर्ट डेवलप हो, इंटरनेशनल लेवल के एयरपोर्ट हो, जिससे और ज़्यादा लोग और ज़्यादा टूरिस्ट आ सके और आपको फ़ायदा हो, है ना। तो ये एक हो जाएगा स्टैंडर्ड, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के आप एयरपोर्ट डेवलप कीजिए। फिर दूसरा चैलेंज ये हो रहा है, इकोनॉमिक चैलेंज, कि भूटान से आउट माइग्रेशन बहुत हो रहा है। जो यूथ हैं वो सर्च ऑफ जॉब में बाहर जा रहे हैं, तो गवर्नमेंट को आपको यहाँ उनको रोकना पड़ेगा, है ना। और साथ ही साथ जियोपॉलिटिकल कंसर्न है। जियोपॉलिटिकल कंसर्न यहाँ पे क्या हो गया कि जियोग्राफी के कारण जो पॉलिटिकल चैलेंजेस आते हैं, जैसे कि चाइना हमेशा से भूटान को प्रेस करने की कोशिश कर रहा है, है ना। और वो इन, इनके साथ इंडिया के साथ प्रॉब्लम ये है कि अगर चाइना ज़्यादा भूटान के क्लोज आ गया तो जैसा पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान और श्रीलंका के साथ हुआ था को, तो क्लोज आ जाने के कारण चाइना से खतरा हमको ही है। श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट में, देखिए इसमें लिखा भी है, हम्बनटोटा पोर्ट में दस साल पहले, लगभग दस पंद्रह साल पहले चाइना ने बहुत इन्वेस्टमेंट कर दिया था और एकदम इंडिया के पास आ गया था, है ना। चाइना का इन्वेस्टमेंट करना इंडिया के पास आने का मतलब ये है कि इंडिया के लिए थ्रेट है। चाइना छोटे छोटे कंट्रीज़ को पैसे दे के, डेट दे के उनको अपने एकदम काबू में कर लेता है, तो it's not good for India. वहाँ पे उन छोटे कंट्रीज़ में, उन पोर्ट में वो अपना आर्म्स, एम्यूनिशन, मिलिट्री कैंप ये सब लगा सकता है और कभी भी हमको थ्रेटन कर सकता है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हमको ध्यान रखना पड़ेगा। और when it comes to investment infrastructure, हाँ साथ ही साथ बोल रहा है कि अगर आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए इंफ्रास्ट्रक्चर में तो आपको इंडिया का, इंडिया की हेल्प लेनी पड़ेगी। इंडिया को, इंडिया को क्या करना पड़ेगा कि railway line right up to border with Bhutan, Bhutan तक बॉर्डर तक रेलवे लाइन बढ़ानी पड़ेगी, अच्छी रोड्स बढ़ानी पड़ेगी, ठीक, ये करना पड़ेगा। और साथ ही साथ आपको जापान वगैरह से अच्छे कोऑपरेशन करना पड़ेगा, बांग्लादेश से आपको अच्छे कोऑपरेशन करने पड़ेंगे, रोड्स बनाने पड़ेंगी, ब्रिजेस कंस्ट्रक्ट करनी पड़ेंगी, जिससे कि आप बांग्लादेश के चट्टोग्राम एंड मोंगला पोर्ट को एक्सेस कर सके। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे है चट्टोग्राम पोर्ट एंड मोंगला पोर्ट, तो बांग्लादेश में है, ठीक। तो दोनों साइड से एफर्ट चाहिए। अगर गेलेफू को डेवलप करना है तो गेलेफू को डेवलप करने का इंडिया को भी फ़ायदा है कि कनेक्टिविटी बढ़ेगी, एक्ट ईस्ट एशिया पॉलिसी को, एक्ट ईस्ट पॉलिसी को अच्छे से हम इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। लेकिन दिक्कत क्या है कि जहां भूटान की प्रॉब्लम है उसके साथ साथ इंडिया को भी चाहिए कि रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करे, है ना, म्यांमार और जापान के साथ अच्छी कनेक्टिविटी बढ़ाए, कोऑपरेशन बढ़ाए, road and railway and bridges construct करे, तब जाके हम इसका फ़ायदा ले पाएंगे। साथ ही साथ आपको क्या करना है, in addition to climate friendly solar and wind power generation project, India's plan for South Asian power grid that would draw electricity from Japan, Nepal and Bhutan is supply to Bangladesh, Sri Lanka would lend itself to more consistent power supplies needed for Gelephu. और गेलेफू में अगर आपको चाहिए कि पावर सप्लाई होती रहे तो आपको क्या करना है कि climate friendly solar and wind project जो कर रहे हैं वो तो करिए, साथ ही साथ आपको नेपाल के साथ, भूटान के साथ, बांग्लादेश, श्रीलंका के साथ भी आपको पावर सप्लाई लेते रहनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये फाइनली बता रही है कि भाई बहुत सारी चैलेंज है, बट इंडिया के लिए भी चैलेंज है। New Delhi's other grants plan for connectivity confers challenges too, ठीक है, कि भाई आपके लिए गेलेफू के लिए तो चैलेंज है, लेकिन इंडिया जो दूसरे प्लान है जैसे कि international north south transport corridor.
जो ईरान रशिया वाया चा, चाबहार पोर्ट को कनेक्ट करता है, उस, उसमें अभी वेस्टर्न सैंक्शन लग गया है, ठीक है। आई एम ई सी जो है, आई एम ई सी क्या है, देखिए इस इधर उन्होंने बताया है, आई एम ई सी शुरू में बताया है, आ, ये है India Middle East Europe economic corridor, ठीक। ये I M E C India Middle East Europe economic corridor, यहाँ से भी हम इंडिया से मिडिल ईस्ट कंट्रीज जैसे सऊदी अरेबिया वगैरह जाना चाहते हैं और फिर यूरोप जाना चाहते हैं। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है इस कॉरिडोर में, I M E C corridor में, I M E C corridor में आ, में जो है इसमें इसराइल का इम्पोर्टेंट है। तो, तो इसराइल अभी गाज़ा से लड़ रहा है, ठीक है, हाउथी अटैक से लड़ रहा है, तो वो वहाँ इन्वॉल्व है, तो वो अभी प्रोजेक्ट स्टॉल्ड है, रुका हुआ है, ठीक। पाकिस्तान से हम सबको पता है कि जब से मोदी गवर्नमेंट पावर में आई है तो पाकिस्तान के साथ कोई बात, कनेक्टिविटी वगैरह की बात बढ़ नहीं रही है। तो एक साइड इंडिया का ऑलरेडी इंटरनेशनल चैलेंजेस है इंटरनेशनल रिलेशन में, और भूटान के लिए चैलेंजेस तो उन्होंने बता ही दिया, ठीक। अब आगे बोलती हैं कि <clears throat> साथ ही साथ हमने देखा है कि मेगा स्मार्ट सिटीज़ में कुछ खास रिजल्ट नहीं आया, ऐसे हम जीएमसी के लिए क्या अज्यूम कर लें, ये भी मुश्किल बात है, है ना। हाँ, अब एक चीज़ यहाँ पे आया, देखिए, However, as the global setting grows more polarized and countries increasing out for tribal foreign policies, ये टर्म आप कहीं यूज़ कर सकते हैं। ट्राइबल फॉरेन पॉलिसीज़ का मतलब ये है कि ऐसी पॉलिसी जिसमें लोग जो है, कंट्रीज़ हैं, अपने आसपास के लोगों पर ज़्यादा भरोसा करते हैं, ना कि दूर पर। ट्राइब्स अपने को, अपने आसपास के लोगों को अपना साथी समझते हैं, अपना परिवार समझते हैं, अपने ट्राइब के लोग समझते हैं। तो ये वे अहेड बता रही हैं कि इंडिया को क्या करना चाहिए कि आपको भी साउथ एशिया में अपना ट्राइब्स ढूंढना चाहिए जो सेम ही language, faith, culture and geography को शेयर करते हैं, ठीक है। जिससे कि जैसे एग्जांपल दिया है कि श्रीलंका में देखिए आपने उनकी इकोनॉमिक क्राइसिस में हेल्प की, गुडविल जनरेट हुआ। बांग्लादेश में आप हेल्प करते ही रहते हैं। नेपाल के साथ आप आ, उसके जो नेपाल अब न्यू एयरपोर्ट्स बना रहा है उसमें आप आ, इंडिया हेल्प कीजिए, है ना। इसमें इंडिया में आप आ, उनकी फ़्लाइट को अलाउ कीजिए तो जिससे अच्छा रिलेशन बने, ठीक। मालदीव्स में जो आपने कमिट किया है वो प्रोजेक्ट चलाते रहिए, भले ही वहाँ पे जो चल रहा है। पाकिस्तान से भी बात कीजिए जिससे कि कुछ अच्छा रिलेशन डेवलप हो सके। तो इस तरीके से आप अपने नेबर्स को संभाल के रखिए जिससे कि आप gelephu project में मदद कर सकें और जो आपका जो आ, सब वो था एम्बिशन था कि हाँ कनेक्टिविटी बढ़ेगी, वो फुलफिल हो सके। बहुत अच्छा आर्टिकल है, इस आर्टिकल को समझिए, पढ़िए खुद, और इसके बाद भी कोई डाउट हो तो मुझे बताइए, ठीक। ये वाला हमने कवर कर लिया।
फिर नेक्स्ट देखते हैं ये has poverty really drop to five percent. इसमें एक इंटरव्यू का एक्सर्प्ट है। तो आ, सबसे पहले तो आप ये समझिए कि इकोनॉमी फाइव परसेंट में, इसमें कुछ डेटा आपको रखना है याद, है ना। वो डेटा अगर याद रख लेंगे तो आपको कोट, कोट करने में, आंसर राइटिंग में और साथ ही साथ यूपी प्रीलिम्स में अगर कुछ पूछ लेता है तो हेल्प मिलेगी। तो what is the data? Expenditure household consumption expenditure survey H C E S two twenty twenty two twenty twenty three. ये आपको पता होगा कि this survey has been released. इस सर्वे में बोला गया है कि इंडिया की जो फाइव परसेंट इंडिया पॉपुलेशन है वो अभी बिलो पॉवर्टी लाइन में रह रहा है, मतलब पॉवर्टी ये बोल रहा है कि पाँच परसेंट ही है, ठीक। अब इनसे पूछा जा रहा है कि आपको क्या लगता है कि पाँच परसेंट ही पॉवर्टी है, किनसे? एक सुरजीत भल्ला जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के member of economic advisory council में रहे हुए हैं, फॉर्मर मेंबर, और जयती घोष जो एक इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट इकोनॉमिस्ट है, ठीक है। तो आ, पहला क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या आपको लगता है कि फाइव परसेंट है। तो इसमें से देखिए इनका जो भी है आप समझ सकते हैं, बस डेटा समझिए, डेटा इंपॉर्टेंट है। तो हमारे यहाँ पावर्टी एक तरीके से दो, एक तेंदुलकर कमेटी है, तेंदुलकर पावर्टी लाइन, उसके हिसाब से डिसाइड की जाती है, जो कैलोरी इनटेक देखता है कि अगर रूरल इंडिया में पंद्रह सौ रुपये कोई कमा रहा है और अर्बन में अठारह सौ रुपये, तो इनकम के बेस पे हो गया। कैलोरी इंटेक भी देखा जाता है कि इतनी कैलोरी चाहिए है, अगर वो मिल रही है तो लोग पॉवर्टी से बाहर हैं, अदरवाइज पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं, ठीक। तो ये बोल रहे हैं कि 2011-12 में इंडिया की पॉवर्टी लाइन 12.5 परसेंट थी, जो अगर आज के क्राइटेरिया से देखें, है ना, अब 5 परसेंट हो गई है। तो अगर वो बोल रहे हैं कि तेंदुलकर लाइन से देखेंगे तो अब तो और नीचे हो जाएगी, टू परसेंट ही हो जाएगी, है ना। और साथ ही साथ अगर आप उसको वर्ल्ड बैंक से मेज़र करेंगे तो वर्ल्ड बैंक से मेज़र करने पे वर्ल्ड बैंक के क्राइटेरिया से 25 परसेंट हो जाएगी रूरल में और 11 परसेंट हो जाएगी अर्बन में, है ना, जो कि poverty rate, effective poverty rate 21 percent हो जाएगी। तो इस तरीके से बता रहे हैं कि डेटा का हेर फेर है। वर्ल्ड बैंक की क्राइटेरिया क्या है, वो बोलता है world bank two point one five dollar per day, अगर कोई जिसका परचेजिंग पावर पॉवर्टी लाइन ये है वर्ल्ड बैंक की कि कोई इतना कमाता है तो वो पॉवर्टी लाइन से बाहर है। इस तरीके से ये लोग अपना अपना आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं कि कहाँ पे क्या ज़रूरी है, कहाँ पे क्या नहीं। तो ये एक डेटा आप याद रख सकते हैं तेंदुलकर लाइन कमेटी वाला। दूसरा आप देखिए जो याद और समझने लायक है उसमें ये है कि एक दूसरा सर्वे में बोला है कि कंजम्पशन, इंडिया में कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बढ़ गया है 2011-12 से। इसका मतलब क्या होता है कि अब लोग जो है खाने पीने की चीज़, कंज्यूम करने की चीज़ पे ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे हैं, है ना। तो इस, इसके लिए भी ये बोल रहे हैं कि हाँ पर कैपिटा फोर्टी परसेंट बढ़ गया है ग्यारह सालों में, मतलब लोग चालीस परसेंट ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे हैं कंजम्पशन में, खाना पीना पहनना ओढ़ना वो कंजम्पशन हो जाता है, ठीक है, कपड़े खरीदना, जूते खरीदना, और साथ ही साथ मतलब एंजॉयमेंट के लिए, रिक्रिएशनल एक्टिविटी के लिए पैसे खर्च करना। तो उसका इन्होंने फिर जो आ, निकाला है रिलेशन, वो निकाला है कि वेज, अगर लोगों का वेज बढ़ा होगा तभी तो पैसे बढ़े होंगे, इनकम बढ़ी होगी तभी खर्च करेंगे। तो P periodic labour force survey भी ये बोल रहा है कि हाँ वेज बढ़ा है 3.2% सिंस 2011, तो इसलिए हम मान सकते हैं। इनकम टैक्स डेटा भी बताता है कि लोगों की सैलरी बढ़ी हुई है तो कंजम्पशन भी बढ़ा होगा, है ना। तो ये बात एक समझ में आ जाती है। यहाँ से ये भी बताती हैं कि P L F S shows women worker की बात कर रही हैं ये कि workers are unpaid which is increase from 32%। तो ये एक डेटा आप लिख सकते हैं कि पी एल एफ एस डेटा भी बताता है कि 37.5% वुमेन वर्कर आर अनपेड, काम करती हैं लेकिन उनको पैसा नहीं मिलता है, है ना। तो इनका कहने का मतलब है कि भाई कंजम्पशन कैसे बढ़ गया, लोगों इन वुमेन को तो पैसा ही नहीं मिलता है, तो ये इनका आइडिया है। फिर N S S, N S S O की भी बात कर रही हैं कि कंजम्पशन थ्री परसेंट बढ़ा है रियल कंजम्पशन, है ना, बट वो यही वो भी बोलता है डॉक्यूमेंटेड, तो मतलब ओवरऑल कंजम्पशन बढ़ गया है, ठीक। तो ये दो तीन डेटा हम यहाँ से निकाल सकते हैं, है ना। एक तो कंजम्पशन बढ़ गया है ये समझिए, पॉवर्टी रेट कम हो गई है ये समझिए, और वेज बढ़ गया है। पी एफ एल जो ये सर्वे है periodic labour force participation survey, ये भी बता रहा है कि three percent three point two percent growth हुआ है। साथ ही साथ ये भी बता रहा है कि वुमेन जो वर्कर का पार्टिसिपेशन है, अनपेड वर्कर है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक। तो ये डेटा आपको यूज़ करना है कहीं पे भी आंसर राइटिंग के वक्त, है ना। आपका ये काम है इसमें से डेटा निकालना। टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट में C A and status of judicial proceeding C आया है ज़्यादा। सी ए के बारे में जैसे मैंने बताया था किसी एक उससे पढ़ लीजिएगा आप, ठीक। ये छोड़ दीजिए, ये छोड़ दीजिए, ये सारा छोड़ सकते हैं हम लोग, सब छोड़ सकते हैं। ये खालिस्तान सेपरेटिस्ट इम्पोर्टेंट नहीं है ना। ये Gyanesh Kumar and Sukhbir Sandhu appointed as election commissioner, तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, नेम तो इंपॉर्टेंट है ही, ज्ञानेश कुमार, सुखबिंदर संधू, सुखबिंदर सिंह संधू, आ, ये रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर थे, ठीक।
इलेक्शन कमीशन में कैसे अपॉइंटमेंट होता है, कौन अपॉइंटमेंट करता है, क्या क्राइटेरिया है, कब इनकी रिटायरमेंट एज है, ये सारी चीज़ आपको कवर करना है। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको पता होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक मार्च 2023 में एक डिसीजन लाया था, है ना, <clears throat> जिसमें बोला गया था कि तीन मेंबर जब तक एक्ट नहीं बन जाता है तब तक जो है थ्री मेंबर्स कमेटी, जिसमें होगा प्राइम मिनिस्टर, एक लॉ मिनिस्टर, साथ में leader of leader prime minister, leader of opposition and CJI। तो सो तुरंत ये लोग क्या बना देते हैं, एक्ट बना देते हैं, election commissioner appointment condition of service and terms of office act 2023, है ना, दिसंबर में बना देते हैं। और जब एक्ट बना देते हैं तो उसमें सीजेआई को हटा देते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उसकी जगह होता है prime minister plus minister appointed by cabinet, cabinet minister appointed by PM, and then उसके बाद कौन होता है, लीडर ऑफ अपोजिशन। तो अभी जो मिनिस्टर अपॉइंटेड है वो है union minister Amit, home minister Amit Shah. तो तीन मेंबर कमेटी होगी, प्राइम मिनिस्टर अमित शाह जी और साथ ही साथ लीडर ऑफ अपोजिशन, ठीक है। तो इन तीनों ने मिलकर दो लोगों का नाम सजेस्ट किया है, ज्ञानेश कुमार एंड सुखबीर सिंह संधू। ये election commission on Thursday appoint हो गए हैं। तो बस ये है इसमें। फिर साथ ही साथ अब पॉलिटिक्स की बात है कि जो Adhir Ranjan Chowdhury leader of opposition है वो बोल रहे हैं कि मुझे बताया नहीं गया था और वो सारी बातें, उससे हमको मतलब नहीं है, हमको बस इससे जो नाम है और प्रोसेस क्या है, कौन सा एक्ट है, उसके प्रोविजन है, उससे मतलब, ठीक है। वन नेशन वन इलेक्शन मैंने आपको बताया था। Modi will travel to Bhutan next week, ये भी है एक इम्पोर्टेंट न्यूज़, इसको आप देख सकते हैं कि prime minister next week Bhutan जाएंगे। अभी अभी शेरिंग टोबगे हमारे यहाँ आए हुए हैं फाइव डेज़ की विजिट पे, और फिर ये जाएंगे भूटान, है ना। और भूटान के लिए हमने देख ही लिया है कि क्या अभी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, Gelephu project. India like to likely to start free trade deal with EAU, ये इंपॉर्टेंट है। India seriously considering starting talks for free trade deal with Eurasian Economic Union. तो अब यूरेशिया कौन सा, यूरोप प्लस एशिया का जो मिलके बना हुआ है वो आपको समझना पड़ेगा। अभी हमने देखिए चार कंट्रीज़ के साथ उनका इकोनॉमिक ब्लॉक जो था, कौन कौन सी कंट्रीज़ थी, आइसलैंड, देन लिंकस्टाइन और दो और थी, राइट, नॉर्वे और एक स्विट्ज़रलैंड। तो इन चार कंट्री के साथ हंड्रेड बिलियन डॉलर की डील साइन की है। अब साथ ही साथ यहाँ पे भी इनके साथ डील साइन होने की बात हो रही है ना। अब जब तक साइन नहीं हो जाती तब तक हम उसको नहीं कवर करेंगे। बस आप ये समझिए ई ए यू क्या है, ठीक है, उसके बारे में पढ़ना रहेगा आपको।
फिर एक ये study flag mixed implementation of forest right act, तो एक स्टडी की गई है, किसने फैक्ट फाइंडिंग स्टडी की है, call for justice a Delhi based organisation. यहाँ से हमको उठा लेना है इस कॉल फॉर जस्टिस नाम का एनजीओ रिलेटेड जो हमारा कभी क्वेश्चन आता है तो ये लिख देंगे। और इस आर्टिकल में ज़्यादा कुछ नहीं है, बस ये बता रहे हैं कहाँ इम्प्लीमेंट हो रहा है फॉरेस्ट राइट एक्ट, कहाँ नहीं हो रहा है, है ना। तो कभी हम अगर मेंस आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं, हालांकि ऐसा कोई ज़्यादा स्कोप नहीं मिलता है, बट ये समझिए कि फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 के प्रोविज़न बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, वो प्रोविज़न आप याद रख लीजिएगा। और अभी इसमें अमेंडमेंट अगर कुछ हुआ हो तो वो अमेंडमेंट क्या हुआ है वो आपको याद रखना पड़ेगा। ठीक, चार स्टेट्स की स्टडी बता रहा है, कोई खास आर्टिकल नहीं है ये। ठीक है, wholesale food inflation sped up February, onion tomato, ये सब तो हर तीन महीने में आता रहता है, इससे ज़्यादा क्वेश्चन भी नहीं आते। बस आपको कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा कि होल सेल फूड इन्फ्लेशन क्या है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है, W P I based index क्या है, कौन इसको जारी करता है, है ना, आ, क्या प्रोसेस है, क्या फॉर्मूला है, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेगी। N P C I पे, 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 Paytm to offer U P I is a T PAP, है ना, इसमें एन पी सी आई क्या है, यू पी आई क्या है, इसके बेसिक चीज़ें आपको सब कुछ पता होना चाहिए। एन पी सी आई अभी पेटीएम वाला इशू चल रहा है, वो इशू से हमको मतलब नहीं है, but N P C I, U P I, R B I किस एक्ट के थ्रू सैंक्शन लगाता है, क्या रीज़न है, वो सारी चीज़ें पता होना चाहिए। ठीक है, तो यही था आज के इस डिस्कशन में, और बाकी तो हम कवर कर ही लिए हैं। इससे रिलेटेड कुछ भी चीज़ आपको कन्फ्यूजन हो कमेंट करके पूछिएगा। देखते रहिए, बहुत अच्छा लगेगा। रोज़ मैं बनाने की कोशिश करता हूँ और अच्छा करने की कोशिश करता हूँ। कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.